जी बिस्म अल्य रह्मानिलाहिम, असलाम अलेकुम आवरिवन, आएम तन्वीर अकरम and वोचिंग तन्वीर अकरम अकैडमी, आज हमारा दा इंगली साउंड का पार्ट सैवन है, अन्दर हम पावल्ट साउंड को स्टडी कर रहे थे और इसका पार्ट बन हमने पड़ लिया थ आपको इस वेपसाइड से मिल जाएंगी आप नहां से डाउनलोड करके प्रक्टिस कर सकते हैं बढ़ते हैं अपनी वीडियो के तरफ लाउंग वाउल्स यह दिफ वाउंग्स क्या होते हैं जो डिफ वाउंग्स है अगर हम उसको देखें तो यह डाए यह गर्ट युदर मतलब डू जैसे कारवन डाय अकसााइड होता है डाया और वन हम आइक साइड होते हैं इस हम अन्न को लाउंग वाउंग्स करते हें और इनकी तदाद English में पांच है देखते हैं ये पांच कौन से हैं और इनकी sounds कौन से हैं sound number one में देखेगा इसको हम बात में देखते हैं पहले इसके example को देखते हैं word है यहां पर इसके example car अगर हम car sound को इनके C को remove कर दें तो बाकी बचेगा or और अगर रो कभी में खत्म कर दें तो बाकी बचेगा or यही यह sound है यह कि हम इसको थोड़ा लंबा करेंगे और ऐसे glass, half, car number two cool, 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 shoes इन तोनों के spelling यहां पर बेश्चक वावल साउंड का सेम है लेकिन यहां पर spelling different है लेकिन आवाज सेम है और वही हमारा concern है o sound, थोड़ा सा लगती करके number three e, need, beat, theme नहीं थोड़ा सा इसको prolong करेंगे sound को यैसे need में से n निकाल देंगे बाकी बचेगा id और द भी निकाल देंगे बाकी बचेगा id और वही sound है ये वनी number four a, third, girl, verse अब यहां पर देखेगा यहां spelling बिलको different है o, r जो है वो sound दे रहा a, third, girl, verse number five o, जैसे talk, log, call तो ये awesome है I hope so कि आप उसकी practice कर रही है और यही आज की वीडियो थी, short सी तो यह हमारे long walk से इनकी ज्यादा से ज्यादा प्रक्रक्रिस करें और practice के लिए आपको material इस website से मिल जाएगा और इसका link description में भी मिल जाएगा और आज की वीडियो यही थी, इन्शाला मिलते है अगली वीडियो में तब तक के लिए Allah